My dear friends, very very good evening. This is Ashokan speaking. Video start होने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो हार्डकोर पोलो कोस्टा के फैंस हैं, मैं उनसे माफ़ी मांगना चाहूँगा। इवन दो मैंने कुछ गलत काम नहीं की है, मेरी गलती नहीं है इसमें, फिर भी मैं माफ़ी मांगना चाहूँगा। जो इस वीडियो को नया नया देख रहे हैं, आप सोच रहे होंगे कि मैं क्या बक रहा हूँ। जी, I am referring to my पिछला वीडियो, जो प्रीवियस वीडियो है, अगर आपने देखी नहीं है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप समझ जाएंगे। आप वीडियो देखिए, आप समझ जाएंगे। तो बात ये हुआ कि डाना वाइट ने बहुत ही स्ट्रॉन्ग वर्ड्स में पोलो कोस्टा को डांट दिया था एंड uh, मैंने तो सिर्फ ट्रांसलेट करके हिंदी में देसी स्टाइल में थोड़ा सा थोड़ा सा पागलपन के साथ प्रेजेंट किया था एंड uh, लोग समझ बैठे कि मैं पोलो कोस्टा का इंसल्ट कर रहा हूँ। जी, मैं पोलो कोस्टा का कभी इंसल्ट नहीं करूँगा क्योंकि I am a Paulo Costa fan. उनके हर एक फाइट को मैंने देखी है फ्रॉम the beginning, जब से वो डेब्यूट किया है, and even the Adesanya fight जिसमें वो हार गए थे, वो फाइट भी मेरे को अच्छा लगा। He is a true fighter and not only Paulo Costa, मैं हर एक एमएमए फाइटर का रिस्पेक्ट करता हूँ, चाहे वो इंडिया से हो, चाहे वो ब्राज़ील से हो, चाहे वो यूएस से हो, चाहे वो ऑस्ट्रेलिया से हो, चाहे वो न्यूजीलैंड से हो, आप कहीं से भी हो, if you are a combat fighter I like you, okay. तो बात ये हुआ कि एक्चुअली डाना वाइट ने बहुत ही स्ट्रॉन्ग वर्ड्स में पोलो कोस्टा का इंसल्ट ही कर दिया था, या गाइज ऑलमोस्ट इंसल्ट ही है वो, एंड uh, मैंने तो बस ट्रांसलेट ही की है। एंड uh, तो बात ये हुआ कि I don't know about the national fans, national subscribers India में से जो है मुझे पता नहीं है, बट uh, जैसे ही मेरा पिछला वीडियो था वो मैंने अपलोड किया था, मेरे स्टेट से मेरे स्टेट से एंड मेरे इलाके से लोकल बंदे जो फ्रेंड्स हैं उनमें से पोलो कोस्टा के फैंस मेरे से नाराज़ हो गए थे एंड उनको ऐसा लगा कि जैसे कि मैंने इंसल्ट किया है पोलो कोस्टा का। दोस्तों, मैंने इंसल्ट नहीं किया है पोलो कोस्टा का, मैंने तो सिर्फ ट्रांसलेट किया है। मैं कौन होता हूँ इंसल्ट करने वाला? I am nothing guys, I am just a normal YouTuber, okay. तो मैं पोलो कोस्टा का रेस्पेक्ट करता हूँ। तो दोस्तों, मैं पोलो कोस्टा के हार्डकोर फैंस को ये बताना चाहूँगा कि अनफॉर्चुनेटली दुख भरी स्टोरी ये है कि हो सकता है कि ये पोलो कोस्टा के बेस पे लास्ट वीडियो हो, क्योंकि पोलो कोस्टा दोस्तों अभी तक तो कुछ फिक्स नहीं है, बट हो सकता है कि पोलो कोस्टा यूएफसी से क्विट भी कर दें। अभी तक तो कुछ नहीं है बट हो सकता है, क्योंकि यार आपको पता है डायना वाइट ने क्या कहा। उन्होंने कहा है कि अगर तुम्हें लड़ना है तो लड़ो वरना निकल जाओ। मतलब ये तो लिटरली हो गया, निकलने को कह रहे हैं। देखिए, आपसे अगर कोई कह रहा है कि अगर तुम्हें रहना है तो रहो वरना तुम निकल जाओ, मतलब बाहर जाने को ही कह रहा है ना, तो आप क्या करोगे? आप निकल जाओगे। तो हो सकता है कि पोलो कोस्टा भी क्विट कर दें।
बट डिस्पाइट ऑफ दिस मैं उम्मीद करता हूँ कि Paulo Costa रिटर्न कर दें। एंड uh, एक बात तो है भाई, अडेसानिया फाइट के बाद Paulo Costa का टाइम बिल्कुल ख़राब है, you know. And uh, चलो ठीक है, नेगेटिव थिंग्स पे फोकस नहीं करेंगे। उम्मीद करेंगे कि Paulo Costa रिटर्न कर दे एंड उम्मीद करेंगे कि Paulo Costa के फाइट्स वापस देखने को मिले। And that's all guys, and thank you, take care. आप हैं तो हम हीरो हैं, आप नहीं हैं तो हम ज़ीरो हैं। वाह वाह जी उस्ताद वाह।